गुनाश शहर के वरिष्ट पत्रकार की एक दुकान पर शराब के लिए पैसे मांगनी और हंगामा करने वाले दू आरुपियों को नियायले ने सुनाई एक एक साल की सजा और पांपांसो रुपए के अर्थदंड से दंड़त किया है मिली जानकारी के अनुसा दिनांग 20 अगस्त दोहसा सत्रा को वरिष्ट पत्रकार लक्षमन भडेरिया की हाट रोड सित दुकान पर दो आरुपी सौरप और फगोलू रजक और विकास और फविक्की रजक उम्र आय और शराप पीने के लिए 500 रुपए की मांगी फर्यादी द्वारा पैसे ना दिये जाने के कारेंट दोनों ने अशलील गालियां दे कर दुकान पर हंगामा मचाया और तोर फोर्ड की नियत से पत्थर मारे इस मामले में सिटी कोट वाली गुना में धारा 294, 327, 536, 34 का मामलत दर्च किया गया और विवेजना उपरांत आरोपियों को गरफतार कर न्यायाले में पेश किया गया न्यायाले मुनेंदर सिंग, वर्मा, न्याइक, मजुस्रे, प्रर्थम, श्रेणी, जिला, गुना ने अपने निंडे में दोनों आरोपियों गोलू और फर सौरप रजचक और विकास और फर विक्की रजचक को धारा 327, 323 के आरोप में दोश सिद्ध ठहराया और धारा 327 के आरोप में एक एक वर्ष के सरश्रम कारवास वा पान-पान सो रुपे के अर्थ दंड से दंडित किया जंपी खान की रिपोर्ट